नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल learning empire पर मेरे यानी अनु के साथ। And as you all can see on screens, आज का हमारा टॉपिक है GLOBBA andersonii. Current affair से रिलेटेड टॉपिक है। environment में बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है दोस्तों, क्योंकि GLOBBA andersonii नाम का ये जो प्लांट है 136 साल बाद फिर से इसको रिडिस्कवर किया गया था। तो जब भी दोस्तों current affairs में environment से रिलेटेड कोई भी डेवलपमेंट होती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में उससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। So without any further delay let's start. बात करते हैं दोस्तों GLOBBA andersonii की। तो पुणे और केरला के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने मिलकर इसकी खोज की है, इसको रिडिस्कवर किया है। ये बहुत ज़्यादा रेयर है और क्रिटिकली endangered plant species है। ये सिक्किम हिमालय के आसपास जो teesta river valley है वहाँ से इसकी खोज की गई है और इसको 136 साल पहले लास्ट टाइम देखा गया था। उसके बाद अब फिर से 2020 में ये स्पीशीज़ चर्चा में है। तो अगर मैं यहाँ पे मैप की बात करूँ तो ये है हमारा प्यारा भारत, और भारत में यहाँ पे आपको दिखेगा सिक्किम और दार्जिलिंग। सिक्किम जो कि एक अलग स्टेट है, 2002 में इसका निर्माण हुआ था, और ये है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल का हिस्सा है दार्जिलिंग। वेस्ट बंगाल की राजधानी क्या है? कोलकाता। अगर आप इसको जूम करके मैप में देखें तो यहाँ पे आपको दिखेगा सिक्किम, और सिक्किम के ही आसपास आपको दिखेगी दार्जिलिंग, और यहाँ से जाते हुए आपको दिखेगी तीस्ता रिवर। तो इस रिवर के आसपास का जो एरिया है, इस वैली के आसपास का जो एरिया है, वहाँ पे GLOBBA andersonii नाम की प्लांट स्पीशीज पाई गई है। इस प्लांट स्पीशीज को कॉमनली डांसिंग लेडीज के नाम से भी जाना जाता है। डांसिंग लेडीज या येलो स्वान फ्लावर्स, इन दोनों नामों से इसकी पहचान होती है। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि 136 साल पहले ही मान लिया गया था कि ये स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई है वाइल्ड में और नहीं मिलेगी कहीं भी। उसके बाद 1875 में फिर से ये स्पीशीज जो है रिकलेक्ट की गई है, रिडिस्कवर की गई है। डिस्कवरीज की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले इसकी खोज अठारह सौ बासठ से 70 के आसपास की गई थी, जब एक स्कॉटिश बॉटनिस्ट थॉमस एंडरसन ने सिक्किम और दार्जिलिंग के आसपास से इसको खोजा था। उसके बाद 1875 में फिर से इसकी खोज की गई। British botanist sir George King के द्वारा इसको लास्ट टाइम खोजा गया था, और उसके बाद से अब तक फिर ये स्पीशीज जो थी एक तरह से कह सकते हैं कि एक्सटिंक्ट हो गई थी। Since then the plant species had not been collected for over 135 years, यानी कि 135 साल तक फिर ये स्पीशीज कभी देखी ही नहीं गई। इस स्पीशीज की अगर मैं बात करूं तो ग्रोइंग एरिया कहाँ पे मिलेगा आपको? ये जो प्लांट है ये डेंस कॉलोनीज में आपको उगता हुआ दिखेगा। तो जैसे आप इधर देख सकते हैं, ये इंडिविजुअली ग्रो नहीं करता है, ये कॉलोनीज में ग्रो करता है।
ये लिथोफाइट प्रकार का प्लांट है, यानी कि ऐसा प्लांट जो रॉक पे या स्टोन के ऊपर उगता है। तो ये जो प्लांट है आपको एवरग्रीन फॉरेस्ट के आसपास जो छोटे-छोटे वाटरफॉल्स मिलेंगे वहाँ पे जो रॉक्स है वहाँ पे उगता हुआ ये प्लांट आपको दिखाई देगा। और ये जो वाटरफॉल्स हैं 400 से 800 मीटर अबव सी लेवल आपको देखने को मिलेंगे। तो ये है दोस्तों इसके ग्रोइंग एरिया के बारे में। अब अगर इसके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो इसका जो है प्रकार जो है जिंगीबेराकेई का प्रकार है, यानी कि ये जो प्लांट है ये जिंजर या टर्मरिक फैमिली से बिलोंग करता है। इसके वाइट फ्लावर्स होते हैं और नॉन अपेंडेज्ड एंथर्ड होते हैं, एंथर होते हैं, यानी कि स्टेमन का एक ऐसा हिस्सा जिसमें पोलन होता है वो इसमें नहीं पाया जाता है। और ये इसकी जो टिप होती है वो येलोइश होती है। पूरा प्लांट वाइट होगा लेकिन इसकी जो टिप होगी वो येलोइश होगी। क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और नैरोली एंडेमिक है। ये सिर्फ आपको कहाँ पे दिखेगा, रिस्ट्रिक्टेड है ये teesta river valley के आसपास, जो कि सिक्किम और दार्जिलिंग हिल रेंजेस के आसपास ही आपको दिखाई देगा। इस प्लांट के बारे में ये कहा जाता है दोस्तों कि विंटर में ये प्लांट सो जाता है, विंटर में ये ग्रो नहीं कर पाता है, लेकिन जैसे ही समर सीजन आता है तो ये प्लांट जो है रैपिडली ग्रो कर जाता है। ये जो फ्लावर है ये चार से पाँच दिन तक, अ, ब्लोस-, ब्लूम रहता है, यानी खिला हुआ रहता है, और उसके बाद ये फ्लावर जो है मुरझा जाता है। तो आगे और जैसे जैसे डेवलपमेंट होगी I will cover it in my next sessions. I hope आपके, आप सभी को आज के सेशन से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। इफ यस तो do like, share and subscribe our channel, press the bell icon for more updates. Most importantly stay home, stay safe, God bless you all. जय हिंद।